सिर्फ संकल्प करने से संकल्प हमारा भाग्य नहीं बन जाते हैं। संकल्प को दृढ़ता से करना, जैसे हमें एक वृक्ष उगाना है तो हमें बीज डालना पड़ता है, तो पहले दिन, पहली तारीख को हम संकल्प का बीज डालते हैं। लेकिन बीज कहाँ डालना है? सिर्फ एक संकल्प किया अर्थात तो बीज ऊपर ऊपर ही है, जैसे कि जमीन के ऊपर बीज डाल दिया, वो जमीन के ऊपर वाला बीज तो दो तीन दिन रहता है, उसके बाद उड़ जाता है वहां से। संकल्प यहाँ नहीं किए जा सकते। संकल्प बहुत गहरे अपनी सबकॉन्शियस माइंड में डालने की जरूरत होती है। तो हम संकल्प कैसे करते हैं? संकल्प अर्थात बीज डालने के लिए मिट्टी को खोद के फिर बीज डालना है, ऊपर ऊपर से नहीं डालना है। और फिर बीज डालने के बाद उसको रोज पानी देना पड़ता है और रोज धूप भी देनी पड़ती है। तो आज फिर से सबसे पहले तो अपना संकल्प सामने लेकर आइए, फिर देखते हैं इसको अपनी रियलिटी में कैसे बनाना है और क्यों बनाना है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज, हमें स्पिरिचुअल इक्वेशन पक्का होना चाहिए, और वो स्पिरिचुअल इक्वेशन है संकल्प से सिद्धि होती है। क्यों संकल्प ना जरूरी है? क्योंकि संकल्प सिद्ध होते हैं, संकल्प हमारा भाग्य बन जाते हैं। तो संकल्प जो करें वो बहुत ध्यान से करें, लेकिन सिर्फ वो एक दो संकल्प नहीं, हम कोई भी संकल्प अगर बार-बार करते हैं, उसको रोज रिपीट करते हैं, तो वो हमारी वास्तविकता बनना शुरू हो जाते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात इस फॉर्मूला को पकड़ के रखना है, संकल्प से सिद्धि होती है। तो अपने जीवन में जो सिद्ध करना चाहते हैं हम, पहले तो हमें उसका संकल्प कर लेना है। अब हम अपने जीवन में क्या चाहते हैं, किसी से भी पूछें क्या चाहिए, तो हम कहेंगे खुशी चाहिए, शांति चाहिए, रिश्तों में प्यार चाहिए, शरीर में सेहत चाहिए, जो हमारा बिजनेस है, व्यापार है, हमारी जॉब है, उसमें हमें प्रॉस्पेरिटी चाहिए, सफलता चाहिए, दुनिया में हमें सुख शांति चाहिए। हमें सब पता है कि ये हमें चाहिए, चाहने से नहीं होता, सिर्फ जो हमें चाहिए उसको रियलिटी कैसे बनाना है। क्योंकि एक तरफ से हम कहते हैं शांति चाहिए, खुशी चाहिए, दूसरी तरफ से हम कहते हैं टेंशन नॉर्मल है, गुस्सा नॉर्मल है, अभी कोविड के समय चिंता नॉर्मल है, डर नॉर्मल है। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो करनी है, पहले तो नॉर्मल की डेफिनेशन को क्लियर करना है कि कौन सी भावनाएं नॉर्मल हैं और कौन सी भावनाएं मुझे कंफर्टेबल लगती हैं। और ये नॉर्मल की डेफिनेशन हमें पूरे समाज में चेंज करने की जरूरत है, ये बहुत जरूरत है। तो इस साल का इसको एजेंडा बना लें कि नॉर्मल की डेफिनेशन को चेंज करें। वैसे भी दुनिया कह रही है व्हाट्स द न्यू नॉर्मल, नया नॉर्मल क्या है। एक्चुअली वो नया नहीं है, वो ही एक्चुअल नॉर्मल था, हम भूल गए थे बहुत समय से। तो जो एक्चुअल नॉर्मल था उसी को नॉर्मल पर लेकर आना है।
स्ट्रेस का एक बहुत सिंपल फॉर्मूला है, stress is equal to pressure divided by resilience. Pressure अर्थात परिस्थिति, सिचुएशन, जीवन में आई हुई बात। छोटी सी चीज, सड़क पर हम ट्रैफिक में अटक गए, वो भी एक प्रेशर है। एक बच्चे के लिए एक एग्जाम प्रेशर है। किसी का मेरे साथ व्यवहार ठीक नहीं, वो भी एक प्रेशर है। कोविड भी एक प्रेशर है, which means एक बात जो मेरे जीवन में आई है, जो मेरे लिए कंफर्टेबल नहीं, वो प्रेशर है। काम पर हमारा टारगेट, हमारी डेडलाइन एक प्रेशर है। काम पर आने वाले चैलेंजेस भी सिर्फ एक प्रेशर है, वो स्ट्रेस नहीं है, वो प्रेशर है। तो वर्ड को बदलना है, भाषा को बदलना है। हम कहते हैं वर्क स्ट्रेस, हम कहते हैं ट्रैवल स्ट्रेस, फिर कभी हम कहते हैं पेरेंटिंग स्ट्रेस। ये सारी चीजें स्ट्रेस नहीं है, ये हमारे जीवन के प्रेशर्स हैं, सिचुएशंस हैं। तो इक्वेशन क्या है? Stress is equal to pressure divided by resilience. Resilience आंतरिक शक्ति, आंतरिक शक्ति। तो वो ही प्रेशर पाँच लोगों के पास होगा, लेकिन हर एक की आंतरिक शक्ति अलग है, तो इसलिए हर एक का स्ट्रेस लेवल अलग होता है। प्रेशर हमारे कंट्रोल में नहीं, वो बाहर से आने वाली चीज है। आंतरिक शक्ति हमारी अपनी है। तो स्ट्रेस, स्ट्रेस, तनाव, ये नॉर्मल नहीं है, ये हमारे सोचने के तरीके पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहली चीज अपनी नॉर्मल की डेफिनेशन क्रिएट कर लेते हैं। जब हमारा मन शांत है, स्थिर है, ये नॉर्मल है। लेकिन अगर मैंने अपने मन में कुछ ऐसे संकल्प करने शुरू किए, ऐसी सोच रची, ये कैसे होगा, ऐसे कैसे होगा, अभी कोविड आएगा तो फिर क्या होगा, फिर ऑफिस बंद हो जाएगा क्या, फिर मेरे परिवार का, बस ऐसे सोचना शुरू कर दिया। अभी हुआ कुछ भी नहीं है, जब होगा तब तो सोचना है, लेकिन पहले से ही सोचना शुरू कर दिया, सोचना शुरू कर दिया। एक है ध्यान रखना, एक है चिंता करना। ध्यान रखना नॉर्मल है, चिंता करना नॉर्मल नहीं है। इसको हम कहते हैं एक इमोशनल इलनेस, इमोशनल डिजीज। अगर हम खुद को और अपनों को एक मेंटल हेल्थ इशू से बचाना चाहते हैं, डिप्रेशन, एंजाइटी, इन चीजों से बता, बचाना चाहते हैं, तो हमें इमोशंस को नॉर्मल रखना है। स्ट्रेस, चिंता, डर, गुस्सा, इरिटेशन, निंदा, शिकायत करना, अपने आप का दूसरे के साथ कंपैरिजन करना, रीस करना, कंपटीशन करना, इनमें से कुछ भी इमोशनल हेल्थ नहीं है।
इसको विजुअलाइज करें आत्मा को ये एक बैटरी की तरह, ये आत्मा बैटरी चार्ज रहनी चाहिए। और ये सारी जो इमोशंस है ना, इससे ये बैटरी टिप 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 करके कम होती रहती है। और फिर सडनली जीवन में एक बात आती है, शक्ति होती नहीं बात को सामना करने की, और फिर वो एक तनाव सिर्फ तनाव न रहकर एंजाइटी बन जाता है। तो इसलिए इस साल का लक्ष्य है कि इस आंतरिक शक्ति की बैटरी को पहले चार्ज करना है रोज, और फिर उसको सारा दिन चार्ज्ड रखना है। ये हमारी जिम्मेवारी है।